ताजा तरेन खबरों के लिए Prime News 24 को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन का बटन दबाए राधी डरिया के पार बसने वाले साथ गाओं के लोगों की होगों को रोजमर्य के काम के लिए इस किस्ती में बैटपकर जाना पड़ता है, इस किस्ती में छुटे छुटे बच्चे भी सबार होते हैं, ऐसे में देश के यह गाओं देश की तरक्की की पोल खोल रहे हैं वही किस्ती में बैट कर शहर की योर आ रहे गाउं के लोगों को किसानों ने अपना दुख्ड़ा सुनाते हुए बताया कि आजादी के 72 साल भी जाने के बाद भी उनका यह पुल नहीं बना पुल उठाये जाने के बाद भी उन्हें काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा उन्हें रोजमर्या के काम के लिए शहर जाना पड़ता है और उनका एक मात्र सहारा किष्टी है और किस्ती चलाने के लिए भी कभी मलाह मिलता है तो कभी नहीं मिलता अपनी जिन्दगी खत्रे में डालकल किस्ते में बैट कर दूसरी तरफ जाना पड़ता है पहले दो किस्तियां थी लेकिन एक किस्ती टूट जाने के बाद उनके पास अब एक ही किस्ती बची हुई है ये साथ गाओं पाकिस्तान बार्डर के बिलकुल पास हैं जो बरसाथ के दिनों में पलुठाये जाने के बाद टापू बन जाते हैं और इन गाओं का संपर्ग देश्ट के अन्य भागों से टूट जाता है ऐसे में ना तो गाओं में कोई मैटकल सहुलियत मिल पाती है और ना ही कोई और सहुलियत पार बसने वाले किस्तानों का भी काफी नुकसान होता है और इन दिनों किस्तानों को बाड़ का भी खत्रस आता रहता है वहीं मौके पर पूँचे पंजाब पुलिस के अधिकारी ने बताया कि वहां जहां या देखने आये थे कि लोग परिशान तो नहीं हो रहे किस्ती जा रही है या नहीं जा रही है किस्ती के मलाह को बताये जाने कि अगर कोई समस्या होती है तो पुलिस के बड़े अधिकारियों को सुचित करें फिल हाल आस थाई पूल उठाये जाने के बाद लोग किस्ती के जरिये रावी दरिया के पार अपने गाउं में जा रहे हैं प्राइम निस 24 के लिए जतेंदर कुंडल की रिपोर्ट जिदो को तो अनुको प्रावलों हम दिया ते साटेंड़ा सम्फर अधे गुर्दासपुर जिले देवेचे मकोडा पत्तन ते खड़े हैं कि इते खड़ा वर गे हलात बने पर इन रावी तो पार साट पेंड़ साटे वास देने उना सतना पिंड़ा दे हलात जेड़े बहुत ही ना जुक ने क्योंकि उद्धर कोई सेथ सूर्थ नहीं है कोई एदर इना नु रावी तो पार जे कसाना ने खाद खड़नी है उदे क्यों कि बाड़ी लुद्ध पार ने उना नुभी आञा सके पॉल्दा प्रबंद। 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 बहुत दिक्कत है तेकिन मैंने जो आज चीज है कि बाखे यहां पर फीफित आजादी तो हुई है लेकिन यहां पर साथ मियों गाब लगते हैं